उत्तरी इसराइल हर एक मिनट और हर एक सेकंड में हिजबुला के हमलों से जल रहा है। अगर हिजबुला इसराइल पर जमीनी हमला करता है तो ये जंग सीधी आरपार की लड़ाई में जाएगी। लेकिन हिजबुला लगातार अपनी सीमा रेखा पार करके एक कदम आगे जा रहा है। दरासल हिजबुला ने 14 अगस 2024 को उत्तरी इसराइल पर एक बार फिर से कई सिलसिलेवाथ हमले किये हैं। हिजबुला का कहना है कि उसने मैतुला साइट पर IDF के एक सर्विलेंस उपकरन को उड़ा दिया है। और इस हमले के बाद करीक 10 बज कर 10 मिनट पर शेतूला के जंगलों में इसराइली सेनुकों के जमावडे वाली जगा पर एक सीधा हमला किया। हिजबुला के मुताबिक 10 बज कर 50 मिनट पर उसने अलबगदादी साइट पर भी सीधा हमला किया। और इसके बाद जिबदीन बैरिक्स पर भी कई गोले और रॉकेट फायर कर दिये जो सीधे अपने टार्गेट पर लगे। आपको बता दे कि हिजबुला ने ये भी दावा किया है कि उसने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में अल राम्था सैन ने अड़े पर भी कई रॉकेटों से हमला किया है जिसमें IDF को भारी मुक्सान हुआ है। और इस हमले के बाद हिजबुला ने उत्री अभीरिम में एक बड़ा ड्रोन हमला किया। यहाँ पर हिजबुला ने IDF के जमावडे वाली जगा पर काई ड्रोन एक साथ फायर कर दिये। और इसके अलावा किरियच शमोना सेटलमेंट में भी हिजबुला ने कतियूशा रॉकेट्स का एक पूरा जथा फायर किया है। और इस्राइली न्यूश चैनल 12 ने भी इस हमले की पुष्टी की है। चैनल 12 का कहना है कि रॉकेट दक्षनी लेबनान से आये थे जो एक बस्टेंड के पास आगिरे जिसकी वजह से यहाँ पर आग लग गई। महिकरियत शमूना के मेयर अविचा इस्टर्न ने लोगों से कहा कि वो अगले आदेश तक नजदी की सुरक्षित जगा पर चले जाएं। महिकर नज़र आती है। पोस्ट पर अपना ज़ंडा लहराने की ताकत है और वो उसे आग के हवाले भी कर सकते हैं।